और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज माघ मास के कृष्ण पक्ष की उदया तिथि नवमी शनिवार का दिन है। नवमी तिथि आज सुबह आठ बजकर चौदह मिनट तक रहेगी, उसके बाद दशमी तिथि लग जाएगी। साथ ही आज शाम चार बजकर सैंतीस मिनट तक dhruv yog रहेगा। किसी भी स्थिर कार्य जैसे किसी भवन या इमारत आदि का निर्माण करने से इस योग इस योग में निर्माण करने से सफलता मिलती है। इसके अलावा आज शाम पाँच बजकर अट्ठारह मिनट तक अनुराधा नक्षत्र रहेगा। नक्षत्रों की श्रेणी में अनुराधा सत्रहवां नक्षत्र है। अनुराधा नक्षत्र के दौरान विवाह आदि का आयोजन, यात्रा और वाहन खरीदने जैसे कार्य करना शुभ माना जाता है। अनुराधा नक्षत्र के स्वामी शनिदेव हैं, जबकि अनुराधा नक्षत्र का संबंध मौलशी के पेड़ से बताया गया है। इसके अलावा आज शाम सात बजकर इक्कीस मिनट से कल सुबह छह बजकर सत्ताईस मिनट तक स्वर्गलोक की भद्रा रहेगी। स्वर्गलोक की भद्रा का कोई भी असर पृथ्वीलोक पर नहीं पड़ता है। तो ये थी आज dhruv yog, अनुराधा नक्षत्र और भद्रा की चर्चा। इसके अलावा आज हम आपके साथ एक और ख़ास विषय के बारे में जानकारी साझा करेंगे और वो ख़ास विषय है चौदह मुखी रुद्राक्ष। जी हाँ, आज हम आपको चौदह मुखी रुद्राक्ष के बारे में जानकारी देंगे। आज चर्चा करेंगे कि चौदह मुखी रुद्राक्ष आपके लिए किस प्रकार फायदेमंद है, शास्त्रों में इसका क्या महत्व है और इसे धारण करने की सही विधि क्या है। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं चौदह मुखी रुद्राक्ष के बारे में। बता दूं कि चौदह मुखी रुद्राक्ष को महाशनि कहते हैं, क्योंकि इस पर शनि ग्रह का प्रभाव रहता है। साथ ही आपको ये भी बता दूं कि इस चौदह मुखी रुद्राक्ष पर शनिदेव के गुरु माने जाने वाले भगवान शिव का आशीर्वाद भी बना रहता है। जी हाँ, चौदह मुखी रुद्राक्ष स्वयं शिव जी की कृपा से अभिभूत और प्रत्यक्ष उनकी आंख से उत्पन्न हुआ माना जाता है। लिहाजा इस रुद्राक्ष का विशिष्ट महत्व है। इस रुद्राक्ष को शिव जी के तीसरे नेत्र के सदृश माना जाता है। कहते हैं जो व्यक्ति इस रुद्राक्ष को कपाल के मध्य में धारण करता है उसकी पूजा स्वयं देवता और ब्राह्मण करते हैं। ये चौदह मुखी रुद्राक्ष कपाल पर दोनों भौहों के बीच स्थित आज्ञा चक्र को भी नियंत्रित करता है। इसलिए शास्त्रों में इस चौदह मुखी रुद्राक्ष को कपाल पर पहनने की जगह पहनने की सलाह दी गई है। लेकिन आज के समय में कपाल पर रुद्राक्ष पहनना थोड़ा अजीब लग सकता है, इसलिए आप इसे अपने गले में धारण करें और दिन में कुछ समय के लिए इसे अपने कपाल पर स्थित आज्ञा चक्र से स्पर्श जरूर कराएं। इससे आपकी मानसिक चेतना बनी रहेगी। महाशनि के अलावा देवमणि के नाम से चर्चित इस चौदह मुखी रुद्राक्ष को धारण करने वाले व्यक्ति के पितरों की शुद्धि होती है, साथ ही उस व्यक्ति की यशकीर्ति में भी बढ़ोतरी होती है। चौदह मुखी रुद्राक्ष जहां एक तरफ हमारी वर्तमान स्थिति को बेहतर बनाता है, तो दूसरी तरफ भविष्य को उज्जवल बनाने में भी हमारी मदद करता है। ये रुद्राक्ष धारक को सोचने समझने की शक्ति प्रदान करता है। इसको धारण करने से व्यक्ति का सिक्स्थ सेंस यानी छठी इंद्रिय जागृत होती है।
ये धारक को आत्मरक्षा करने का साहस प्रदान करता है और साथ ही कार्य का सही प्रकार से नियोजन करने की क्षमता देता है। जो लोग किसी प्रशासनिक सेवा में शीर्ष पद पर हैं और लोगों को ठीक से परखने में परखना की, की आवश्यकता है उनकी, उन लोगों को चौदह मुखी रुद्राक्ष अवश्य ही धारण करना चाहिए। इसे धारण करने से लोगों को परखने में आपको बहुत मदद मिलेगी। चूंकि ये न्याय का मामला है, इसलिए न्याय से जुड़े लोग भी इसको पहनेंगे तो उन्हें बड़ा फायदा होगा। इसके अलावा शेयर मार्केट से जुड़े लोगों को या आयात निर्यात से जुड़े लोगों को भी ये इस रुद्राक्ष से बेहद लाभ होता है। इससे व्यक्ति दूर बैठे ही किसी व्यक्ति के बारे में सही अनुमान लगाने की ताकत रखता है। जिन लोगों की पत्रिका में शनि की दशा ठीक नहीं चल रही है या जो लोग कालसर्प दोष से परेशान हैं, उन लोगों के लिए चौदह मुखी रुद्राक्ष विशेष रूप से फायदेमंद है। इसके अलावा स्वास्थ्य के मामले में ये चौदह मुखी रुद्राक्ष आपको किन परेशानियों से छुटकारा दिला सकता है, ये भी जान लेते हैं। औषधि के रूप में यह चौदह मुखी रुद्राक्ष का दाना हृदय विकार, आंख संबंधी विकार, त्वचा विकार, मनोविकार या छालों संबंधी रोग में बहुत ही लाभदायक है। इसके साथ ही कमजोरी, पेट में दर्द, लकवा, मिर्गी, सुनने में परेशानी या घुटनों संबंधी परेशानियों को दूर करने में भी ये रुद्राक्ष बहुत मदद करता है। जिन लोगों को हृदय संबंधी कोई परेशानी रहती है, उन लोगों को चौदह मुखी रुद्राक्ष के तीन दाने जरूर पहनने चाहिए। इससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। अगर आपको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं तो आपको रुद्राक्ष के फल का गूदा या उसके पेड़ की छाल या दाने का चूर्ण लेना चाहिए। इससे मिर्गी पर नियंत्रण पाने में आसानी होती है। तो ये थी चौदह मुखी रुद्राक्ष से मिलने वाले लाभ की चर्चा। इसके साथ ही आपको चौदह मुखी रुद्राक्ष को धारण करने का मंत्र भी बता देता हूँ। ये मंत्र अलग अलग ग्रंथों में अलग अलग मंत्र बताया गया है, आप सारे मंत्र जान लीजिए। शिव पुराण में कहा गया है चौदह मुखी रुद्राक्ष को पहनने के लिए ओम नमः, ओम नमः, केवल इतना ही मंत्र पढ़ना, ओम नमः, ओम नमः। मंत्र महार्णव के अनुसार ओम नमो नमः। पद्म पुराण के अनुसार ओम ब्रांग। स्कंद पुराण के अनुसार ओम दुंग मांग नमः। इसके अलावा महामृत्युंजय मंत्र, मंत्र क्या है? ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्युर्मुक्षीय मामृतात्। और ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करना चाहिए। हमको तो लगता है अघोर मंत्र जरूर जपना चाहिए। ओम अघोरेभ्यो घोरेभ्यो घोर घोरतरेभ्य सर्वेभ्यो सर्व सर्वेभ्यो नमस्ते अस्तु रुद्ररूपेभ्य। इस प्रकार जप के बाद आप चौदह मुखी रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं। चौदह मुखी रुद्राक्ष के अलावा आज शनिवार के दिन और कौन से खास उपाय करके भी आप लाभ उठा सकते हैं, इनकी भी थोड़ी बहुत चर्चा हम करेंगे। अगर जन्मपत्रिका में शनि दोष के कारण आपके काम ठीक से नहीं बन रहे हैं, आपके कामों में अड़चने आ रही हैं, तो आज के दिन घर पर शमी, जिसे खेजड़ली भी कहते हैं, उसका पेड़ लाकर गमले में लगाइए। उसके चारों तरफ गमले में काले तिल डाल दीजिए और शमी शमयते पापम, यानी शमी का पेड़ पापों का शमन करता है और परेशानियों से मुक्ति दिलाता है। लिहाजा आज के दिन शमी का पेड़ जरूर लगाएं और उसके आगे सरसों के तेल का दीपक जलाकर ओम शं यो देवी रभिष्ट्य आपो भवन्तु पीतये शं योरभि स्रवन्तु नः। ओम शंयो देवी रभिष्ट्यापो भवन्तु पीतये शं योरभि स्रवन्तु नः, इस मंत्र का ग्यारह बार जप करें। इससे शनिदेव आपसे शनिदेव से होने वाली दुर्गतियों से आपकी मुक्ति मिलेगी, आपकी परेशानियों से आप छूट जाएंगे। और शनि संबंधी परेशानियों से निजात पाने का एक और तरीका है बिच्छू बूटी की जड़, जो किसी भी पंसारी के यहाँ आपको आसानी से मिल जाएगी या पहाड़ी क्षेत्रों में तो हर चार कदम पे मिलती है। उसे लेकर आज के दिन लोहे के ताबीज में भरकर सरसों के तेल से भरे हुए मिट्टी के सकोरे में डाल दें। साथ ही उस सकोरे में रुई की बत्ती लगा दीजिए और उसे जला दीजिए। आपको ये दीपक शाम के समय जलाना है। अगली भोर होने से पहले उस दीपक से ताबीज़ को निकालकर साफ करके काले धागे में पिरो पिरोकर गले में पहन लीजिए और दीपक को जलता हुआ छोड़ दीजिए, वो अपने आप बुझ जाएगा। फिर अगले दिन उस दीपक को किसी नदी या तालाब में विसर्जित कर दीजिए। साथ ही ये सब करने के बाद किसी एक मजदूर को खाना भी जरूर खिलाइए। ऐसा करने से आपको निश्चित ही शनि की पीड़ा से मुक्ति मिलेगी। और अगर आप शनि की साढ़े साती या ढैया की चाल से परेशान हैं तो आज के दिन आपको शनि स्रोत का पाठ करना चाहिए। साथ ही सिद्ध किया हुआ शनि यंत्र धारण करना चाहिए। आज के दिन शनि यंत्र धारण करने के लिए आज का दिन बड़ा ही श्रेष्ठ है। आज के दिन ऐसा करने से आपको बहुत जल्दी शनि की साढ़े साती या ढैया की चाल से प्रभाव से मुक्ति मिले। आज का दिन बहुत स्पेसिफिक है इस काम के लिए, स्पेशल है। इसके अलावा अगर आपकी पत्रिका में पित्त दोष बना हुआ जिसके कारण आपके परिवार की खुशहाली कहीं खो गई है, तो आज के दिन आपको दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके अपने पितरों के निमित्त श्राद्ध कार्य अवश्य करना चाहिए। साथ ही पीपल की जड़ में पानी डालकर सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से आपको पित्त दोष के प्रभाव से तो मुक्ति मिलेगी, साथ ही शनिदेव की कृपा भी आपके ऊपर बनी रहेगी और आपके घर की खुशहाली भी बनी रहेगी। अगर आपको न्याय पाने में देरी हो रही है तो आज के दिन आपको एक नीले रंग का फूल लेकर गंदे नाले में प्रवाहित करना चाहिए। साथ ही शनि के मंत्र का एक सौ आठ बार जप करना चाहिए। मंत्र है ओम प्रांग प्रींग प्रौंग सह शनैश्चराय नमः। आज के दिन ऐसा करने से आपको जल्द ही न्याय मिलेगा। तो ये सारी चर्चा थी आज dhruv yog, अनुराधा नक्षत्र। देखो, अनुराधा नक्षत्र के स्वामी भी शनिदेव और शनिवार का दिन है ये, है ना। तो अनुराधा नक्षत्र, भद्रा भद्रा, चौदह मुखी रुद्राक्ष, इस सब बारे में और आज के दिन शनि संबंधी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए आपको कौन से खास उपाय करने चाहिए, साथ ही क्या है चौदह मुखी रुद्राक्ष का शनि से संबंध और आप इससे कैसे फायदा उठा सकते हैं, आज हमने इस सब के बारे में चर्चा की है। उम्मीद है कि आप इस विशेष चर्चा का लाभ जरूर उठाएंगे।